पूरे दिन आपको किन किन संघर्षू से गुजरना पड़ेगा साथ ही किन उपाईउं को करके आप परिशानियों से छुटकारा पा सकते हैं तो चली शुरू करते हैं हमारा ये खास शो और जानते ही आपका आज का राशी फल क्या रहीगा मेश राशी अचानक कोई लंबी यात्रा अत्वा विदेश यात्रा हो सकती है पोट का च्वहरी के मामले में विवाद बढ़ सकता है धार में क्रिया कलापो के प्रती श्रद्धा में कमी होगी उपाय साफ सुत्रे कपड़े पहने इत्र लगाए व्रिशव राशी किसी अभिन मित्र से भेट होगी बौधिक शमता में व्रद्धी होगी परिवार में कोई मांगले कारिक्रम संपन होगा उपाय माता लक्ष्मी को गुलाब के दो ताजा फूल अर्पित करे मित्वुन राशी किसी महत्वपून कारे में सफल होने से आपके मनोबल में व्रद्धी होगी इश्ट मित्रों के साथ व्याभार सहयो गात्मत कम रहेगा सैयम बनाई रखे उपाय नमक नखाएं आदित्ते रिदे स्त्रोत का पाठ करे करक राशी कारिशेत्र में व्यर्थ वाद विवाद हो सकता है अपनी कटू वाणी एवं क्रोध पर सैयम रखे मनपसंद भोजन प्राप्त होगा उपाय भगवान विश्णू सहसुनाम का पाठ करें मास मचली आदि का सेवन ना करें सिंग राशी पूजा पाठ में अभिरूची रहेगी देवस्थल के दर्शन हेतु तीर्थ यात्रा पर जाना पढ़ सकता है बुजूर्ग परिजनों की प्रती श्रद्धा बढ़ेगी उपाय साइकाल किसमें उकते हुए चंद्रमा को नमन करें कन्या राशी कारिशेत्र में कोई बड़ी सफलता मिल सकती है किसी महत्पुण कारे में अकारण विग्न आ सकता है रोजगार के लिए इधर उधर भटकना पड़ेगा उपाय महा मृत्युन्जे मंत्र का रुद्राक्ष की माला पर ग्यारा बार जाप करें तुला राशी कारिशेत्र में आपके नेत्रत्व एवं प्रबंदन की सराहना होगी नवीन कार योजना की भूमिका बनेगी कारिशेत्र में आपकी विश्वेश भूमिका रहेगी उपाय हरा रुमाल अपने पास रखें व्रिशक राशी, व्यापारिक विस्तार की योजना सफल होगी, किसी अधूरे कारे के पूरे होने से मन में उत्सहा एवं उमंग बढ़ेगी, समाज में मान एवं प्रतिष्ठा बढ़ेगी, उपाय ओम श्री लक्ष्मी नाराय नमा मंत्र का तुलसी की माला पर जाब करे धनूराशी, कोड कचहरी के मामले में सफलता मिलने के योग हैं, राजनीती में वर्चस्व अस्थापित होगा, कारिशेत्र में रुके हुए कारे पूरे होंगे, उपाय तीन गुमती चक्र चांदी के तार में एक साथ बांध कर अपनी जेब में रखे मकर राशी, कारिशेत्र में व्यर्थ भाग दोड बनी रहेगी, व्यापार में व्यर्थ वाद विवाद से बचे, किसी महत्वपून कारे में विलंब होने से मन खिन रहेगा, उपाय लाल पुष्प पानी में डाल कर स्नान करे कुम्ब राशी, बौधिक कारे में सन्नग्न लोगों को उन्नती प्राप्त होगी, किसी अभिन मित्र से भेट होगी, वाहन सुख में व्रधी होगी, उपाय अशोक के पांच पौधे लगा कर उने पोशित करे मीन राशी, भाग दोड अधिक होगी, आविश्कार शेत्र में कोई बड़ा निर्ने ना ले, अनावश्यक तर्क वितर्क आदी से बचे, उपाय जरुरतमन लोगों को दान करे जाहिर है, आज की समय में बहुत से ऐसे लोग हैं, जो राशी फल में विश्वास रखते हैं, और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शोर लेकर आते ही, ताकि वो अपनी दिनचरिया को जान सके खेर, आज की राशी फल में बस इतना ही, देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें, सीरियूस भारत, हर खबर आपके साथ, आपके हाँ